नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम आपको बटम का पट्टी बनाने के लिए बताए थे कि पट्टी आपको कैसे बनाना है। पूरा पट्टी इस तरह से ये बटम का पट्टी है, यहाँ पर आपको बटम लगाना है। तो इस तरह से ये बटम का पट्टी है। और अब हम आपको बताएंगे इस वीडियो पर कि आपको बटम का हॉल कैसे बनाना है। बटम हॉल बनेगा तभी तो ये बटम उस पर जा कर के लगेगा। तो हम इसको बटम का हॉल कैसे बनाएंगे हम आज के वीडियो में आपको बताएंगे। तो बटम का हॉल बनाने के लिए यहाँ पर जो हम पट्टी बनाए हैं, पट्टी पर ही हॉल बनाएंगे। तो हम यहाँ पर आपको यहाँ पर सात फंदा का मेरा बना हुआ है, तो हम यहाँ पर तीन फंदा का आपको हॉल बनाने बताएंगे। तो दो फंदा इधर रहेगा, दो फंदा इधर रहेगा और ये बीच में तीन फंदा का हॉल बनेगा। तो हम क्या करेंगे, पहला फंदा को उतार लेंगे, एक फंदा को सीधा बुनेंगे और अब देखिए इसको हम ऐसे सीधा से उतार लेंगे या इसको बुन भी सकते हैं। आप इसको बुन दीजिए, एक फंदा सीधा बुन लिए, फिर दूसरा फंदा भी सीधा बुन लेंगे और ये पहला फंदा जो है इसको हम उठा करके इस तरह से सलाई पर उठाएंगे और इसको हम दूसरा फंदा के ऊपर से ऐसे टपा देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक फंदा घट गया है। अब फिर हम इस फंदा को भी इस तरह से सीधा से बुनेंगे और इसको उठा करके हम इसके ऊपर से टपा देंगे। दो फंदा हो गया, फिर एक फंदा को इसी तरह से सीधा बुन करके और इसके ऊपर से ऐसे टपा देंगे। तो तीन फंदा हमारा देखिए यहाँ पर खाली हो गया जगह। और अब हम यहाँ पर उल्टा है तो हम धागा को आगे करके उल्टा बुन देंगे, फिर धागा को पीछे करेंगे और यहाँ पूरा सिलाई हम प्लेन बना लेंगे। सीधा के तरफ से देखिए पूरी सिलाई हम बना लिए हैं और अब हम उल्टा के तरफ से उसी तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक प्लेन बना लेंगे जहाँ तक कि हमारा घर बंद हुआ है। तो इसको हम पूरी सिलाई को प्लेन बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जहाँ तक कि हमारा बंद हुआ था घर वहाँ तक हम पूरी सिलाई को प्लेन बना लिए हैं। और जहाँ पर हमारा फंदा बंद हुआ है तो यहाँ पर हमारा तीन फंदा बंद हुआ है तो हम यहाँ पर तीन फंदा बना लेंगे। देखिए एक, दो और एक, तीन, तीन फंदा हम एक्स्ट्रा बना लेंगे यहाँ पर। और उसके बाद देखिए इसको हम जैसे बनाते हैं बॉर्डर का उस तरह से हम इसको बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम पूरी सिलाई बना लिए। और अब देखिए हम आगे के तरफ से जैसे हम बुनते हैं पहला फंदा को उतार लेंगे, एक फंदा को सीधा से बनाएंगे, फिर धागा को आगे करेंगे और एक फंदा को उल्टा बना लेंगे, फिर धागा को पीछे करेंगे और एक फंदा को सीधा बनाएंगे।
एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे और एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। जैसा बॉर्डर है हमारा उसी तरह से अब हम पट्टी जैसा बनाए हैं उस तरह से हम पट्टी बनाते जाएंगे। तो ये देखिए हमारा हॉल बन जाएगा और इस पे आप बटन आसानी से लगा सकते हैं, खूब खूबसूरत से लगा सकते हैं। देखिए इस तरह से ये हमारा हॉल बनेगा। अब हम इसको जैसे बनाते हैं थोड़ा दूर तक बना लेंगे, उसके बाद हम दूसरा हॉल बनाएंगे। तो इस तरह से हम इसको बनाते जाएंगे। तो हम इसको थोड़ा सा एक दो लाइन रिपीट कर लेते हैं। तो देखिए ये है बटन हॉल बनाने का आसान तरीका। तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.